नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज पियार मैं हूँ आदेश पूरी आज 20 जनवरी है और इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं देश और बिहार से परकासित होनवाले समाचार पत्रों की वैसी खबरों का जिनका सीधा संबंद आपके और हमारे जीवन से है तो चलिए सुर देखिया कि नौ नियूक्त राष्टपती जो बाइडन जो है आज राष्टपती पत की सफत लेंगे और ऐसे में ट्रम्प समर्थ को के द्वारा उत्पात न मचाया जाए इसके लिए पूरे वासिंटन डेसी सहर को किले में तब्दिल कर दिया गया है और सुरक्षा के वैक्सिन साबित हो रहे हैं बता दे आपको कि जो वैक्सिनेशन के बाद जो साइड इफेक्ट की दर है जो भारत में वो 0.001 पर तीशत रही है अभी तक जिने होस्पिटल में जाना पड़ा है वही अगर हम बात करें फाइजर और मोडर्ना की तो उनका 0.6 रहा है कि जिने वो वैक्सिन लेने के बाद करोना की उनका पड़ा है तो ये भारत के लिए एक काफी अभूत पुर्व सफलता है कि भारत के दो में बने दो वैक्सिन कोवी सिल्ड और को वैक्सिन काफी सुरक्चित है वही अगली खबर हमने लिया है धैनिक जागरन से इसमें दिया हुआ है कि तांडव जो की वेब स्रीच अमेजन प्रैम दोरा जारी किया गया था नौ पीसोड वाला उसमें कुछ द्रिस्यों को लेकर आपत्ती थी जिसको लेकर बीजेपी और वीएच पी ने आपत्ती हुए उसके निर्माता और निर्देशक मंडल है उन्होंने फैसला किया है कि वैसे सीन को हटा लिया जाएगा वही अगली खबर हमने दैनी जारण से लिया इस पर दिया हुए कि तेईस जन्वाई को नेता जी सुबाश चंदोस का जन्दिन होता है और ऐसे में भारत सरकार ने फैस्ता लिया है कि उनका 125 जन्दिन प्राकरम दिवस के रुप में मनाया जाए प्रियाटन मंत्राले के दोरा इसके अधिसुष्णिया जारी की गई और इस साल उनका जन्दिन 125 काफी धूंधाम से पूरे देश में मनाया जाएगा वही अगली खबर विद्यानिक सोसल मीडिया पर कि कि सांसादों को संसाद कुला झाला जाता है इसको लेकर आपका बता दे कि फैस्ता हैं जो बिजट चत्री की शुरुबात हो रही है उसमें संसादों को संसेल कौन जो सबसब्राइस को चुआना पड़े गा जितना उसका होना चाहीए वही अगली कबर भी हमने दैनिक जागरन के राष्टी संस्मरंद से लिया है इसमें दिया हुए है कि भारत बायोटेक ने दी चताउनी बीमार और गर्वती न लगवाएं वैक्सिन आपको बता दे कि भारत बायोटेक जिसने लिया है उसने चताउनी दी है हिदायत दी है वैसे लोग जिने तेज बुखार है या फिर वो किसी गंबीर बिमारी से पिडित है या फिर गर्वती है या बच्चों को अस्तन पान कराती है उन्हें वैक्सिनेशन न ले न कराएं क् उनके लिए पर्तिकुल परभाव पैदा कर सकता है ऐसा उनके द्वरा कहा गया वही कोरोना वैक्सिन से रिलेटे डेकॉर खबर दैनिक जैनान ट्रास्टेशन परंसर ने लिया है जिसमें दिया है कि भारत अपने परोसी 6 देशों को यह वैक्सिन जो है अनुदान कुरूप में देगा जिसे मेनमार, भुटान, नेपाल, सेसेल, समाल्दिव जैसे देशों को दिया जाएगा और परोसी पहले की निती पर काम करते हुए भारत सरकार ने फैसला लिया है अगरी खबर हमने जनसत्ता से लिया वाटटसप से नई गोपनियता नीती वापस लेने को सरकार ने कहा है सरकार ने साफ साफ कहा दिया है वाटसप को उनके निदेशक मंडल को कि दुनिया के सबसे ज़य Además भारत में है और इससे उनके निजता और गोपनियता का अनन हो सकता है तो ऐसे में जो नए नियम है उसे वापस दिये जाएं। और इसे पूरी तरह वापस लेना किसानों के साथ अहित करना होगा तो इस पर विचार करने की जरूरत है। इंदुस्तान से लिया हुआ है जिसमें दिया हुआ है कि अब सब्ता में दो दिन ही लेगा कोरोना का वैक्सिन। बिहार में सरकार ने फैसला लिया है कि पर्थम चरन में वैसे स्वास्तकर्मी जिनको अभी तक ठीका नहीं लग पाया है। अब मंगल वार और सनी वार को ही वैक्सिनेशन किया जाएगा। आपको बता दे कि केंदर सरकार ने चार दिन सब्ता में इसके लिए नियत का रखे थे। और बिहार सरकार ने फैसला लिया है कि अब दो ही दिन ये टीका करन होगा। वाई अगली खबर हमने इंदुस्तान से लिया है। इसमें दिया हुआ है कि 17 फरवाडी से सुरू हो रहा है बिहार मैट्रिक परिक्चा को लेकर सरकार ने एडवाजरी जारी किया है। और सरकार का साफ काना है कि COVID प्रॉब्लम को देखते हुए एक बेंच पर दो ही छात्र बैठेंगे। और इसके लिए काफी एडवाजरी जारी की गई है जिसे लागू करना होगा। वह यह अगरी खबर हमने दैनिक भासकर से लिया है जिसमें दिया हुआ है कि कॉंट्रेक्ट पर बहाली में भी अब लागू किया जाएगा आरप्छन। आपको बता दे कि बिहार सरकार जो संविदा पर बहाल करती है उसमें भी आरप्छन की नीतियों को कड़ाई से लागू किया जाएगा। ऐसा सरकार ने फैसला लिया है तो यह थी आज देश और बिहार से परकासित आने वाले समचार पत्रों की वैसी ख़बरे जिनका सीधा सरकार आपके और हमारे जीवन से है अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक सेर करें कमेंट झाप